इस ठंड में आप इसकी अपने Skin का कैसे देखभाल कर रहे हो? एक बजट में चाह रहे हो ना कि कुछ ऐसा मिले जो कि हमारी Skin में मतलब अभी जो रूखी त्वचा हो जा रही है, उसमें कुछ राहत मिले। तो उनके लिए सजेस्ट करने वाली हूँ दो प्रोडक्ट्स में। हाय फ्रेंड्स, और मैं गीता आज आई हूँ एक बहुत ही बढ़िया सा वीडियो लेकर के। और अभी मौसम कैसा चल रहा है, आपके साइड में कैसा मौसम है? फिलहाल हमारे यहाँ तो ठंड होनी शुरू हो चुकी है और इस ठंड में आप इसकी अपने Skin का कैसे देखभाल कर रहे हो? एक बजट में चाह रहे हो ना कि कुछ ऐसा मिले जो कि हमारी Skin में मतलब अभी जो रूखी त्वचा हो जा रही है, उसमें कुछ राहत मिले। तो आज का ये वीडियो उसी से रिलेटेड है कि जिनकी बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाती है Skin इस मौसम में, विंटर के मौसम में, तो उनके लिए सजेस्ट करने वाली हूँ दो प्रोडक्ट्स में। और ये दो प्रोडक्ट्स आते हैं एटीट्यूड रेंज में। अब एटीट्यूड की मैं बात कर रही हूँ क्योंकि एटीट्यूड जो है वो प्रीमियम ब्रांड रेंज है, वो भी Amway से रिलेटेड। और यहाँ पर लोग चाहते हैं कि भाई थोड़ा एक मिनिमल खर्च करके हम एक अच्छी skincare क्या पा सकते हैं? बिल्कुल भी पा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास है बहुत ही बढ़िया सा एटीट्यूड का जो ब्रांड है इंस्टा नरिश, जो कि हर्बल रेंज में आता है। और हर्बल की जब बात होती है तो लोग थोड़े सही में सोचना समझना शुरू कर देते हैं, भाई हर्बल सही में। बिल्कुल यहाँ पर हर्बल रेंज में आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जो कि पूरी तरह से हर्बल है। और इसका जो मेन इंग्रेडिएंट्स जो है, जो एक हर्बल जो इंग्रेडिएंट्स दिया हुआ है वो है आपका आंवला। और जब आंवला की बात होती है तो आंवला के बारे में लोग जानते ही हैं कि ये इम्यूनिटी बूस्टर होता है। तो अगर इम्यूनिटी के तौर पर अगर हम अपनी Skin को अगर देखें तो क्या वहाँ भी तो ये काम करेगा ही। जब एक आंवला जो होता है ये इम्यूनिटी बूस्टर होता है तो हमारी Skin को भी तो इम्यूनिटी की ज़रूरत पड़ती है। अब ये भी मैं आपको बताती हूँ कि कैसे ज़रूरत पड़ती है। धूप बहुत ज़्यादा हो जाता है इस समय, अगर आप सन रेज से अपनी चेहरे को नहीं बचाएंगे तो बहुत दिक्कतें आती हैं। अब अभी जैसा माहौल है, पॉल्यूशन तो हम कम नहीं कर सकते किसी भी तरह का हो, तो एयर पॉल्यूशन है और धूप बहुत ज़्यादा है, तो धूप की जो यूवीए और यूवीए जो किरणें हैं, ये दोनों किरणें जो होती है हमारे Skin के लिए अच्छी नहीं मानी जाती और ये हम जानते भी हैं। तो बचाव के लिए भाई कुछ तो चाहिए। और ऊपर से ड्राई, बहुत ज़्यादा ड्राई हो जाता है, Skin सूखी लगती है और जब सूखती है तो वहाँ पर दरारें भी पड़ जाती है। तो इस समय आपके साथ मैं शेयर करने वाली हूँ एटीट्यूड ब्रांड का इंस्टा नरिश का बहुत ही बढ़िया सा दो प्रोडक्ट। और सबसे पहला प्रोडक्ट क्या होगा भाई, चेहरे की सफाई तो करनी ज़रूरी है। अब लोग सोचते हैं अरे गर्मी में ज़्यादा चेहरे गंदे होते हैं, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। गर्मी के मुकाबले ठंड में चेहरा ज़्यादा गंदा होता है। अब ये भी मैं बता देती हूँ क्यों, क्योंकि ऑयल जो है, ऑयल हमारा निकलना बंद हो जाता है और ड्राइनेस जो बढ़ जाती है हमारे Skin में। अपना जो ऑयल होता है ये हमारे भगवान से गॉड गिफ्टेड मिला हुआ है, जो कि हमारे Skin के पोर्स से वो आउट होता है। और Skin के नीचे हमारे जो सेल्स होते हैं वो मजबूत होना चाहिए इसके लिए। और आपकी हाइड्रेशन, मतलब आप पानी इस समय कैसा पीते हो, ये सब भी ज़रूर चेक करें कि आपकी Skin बहुत ज़्यादा तो ड्राई नहीं हो जा रही है।
और होता क्या है कि Winter में हम पानी कम कंजप्शन जो है बहुत ही कम कर देते हैं, इस वजह से हमारी Skin ऐसे भी ड्राई हो जाती है, इसलिए पानी का ज़रूर सेवन करें इस समय। और अगर मैं बात करूं कि इंस्टा नरिश जो एटीट्यूड का जो ब्रांड है हर्बल रेंज में, आपके पास यहाँ मैं दो प्रोडक्ट शेयर करने वाली हूँ। तो जिसकी मैं बात कर रही हूँ एटीट्यूड के इंस्टा नरिश हर्बल की जो रिच क्रीम जो आता है, मैं इसकी बात कर रही हूँ। और ये आप देख सक रहे हैं ये वो क्रीम है और मैं इसको खोल के भी आपको दिखाती हूँ कि इसका टेक्सचर कैसा होता है। ये देखिए, ये है, ठीक है। और इस ढंग से आता है ये क्रीम, आप देख सक रहे हो। देखिए कितना बढ़िया सा एक बिल्कुल भी एकदम क्रीमी सा है एकदम। और मैं यहाँ पर लगा के भी आपको दिखाती हूँ, बिल्कुल भी एकदम नरम। और भाई फ्रेगरेंस तो इसकी बहुत ही लाजवाब है। अब मैं बात करती हूँ कि आखिर इसमें है क्या। अब बताते हैं कि आखिर इस क्रीम में है क्या, जो कि बहुत ही ज़्यादा जो रूखी हो जा रही है Winter में, उसमें ये काम करेगा। जैसे इसके नाम से पता चल रहा है ये रिच क्रीम है, मतलब इसमें जो है आमंड ऑयल का गुण दिया हुआ है और साथ में जो मेन इंग्रेडिएंट्स जो है गूसबेरी हमारा आंवला, ये तो इसमें है ही है। ये दोनों मिलकर के आपकी Skin को एक रक्षा और प्रदान तो करते ही हैं। जो भी बाहरी चीज़ों से हमारी जो Skin डैमेज हो रही है, भीतर हमारे जो सेल्स डैमेज हो रहे हैं Skin के, उसमें रक्षा करता है गूसबेरी। और इसके साथ साथ आमंड ऑयल का सत्व दिया हुआ है, विटामिन ई तो मिल ही जा रहा है। तो ये रिच क्रीम इस तरह से काम करता है हमारे Dry Skin में। और आपने जैसे देखा ही, मैंने आपको दिखाया ही, काफ़ी बढ़िया ये रिच क्रीम है, बहुत ही कम क्वांटिटी में यूज़ होता है ये प्रोडक्ट। अब ये दो प्रोडक्ट तो हो गए भाई Dry Skin के लिए, लेकिन अब इसको यूज़ कैसे करेंगे वो भी मैं आपको बता दे रही हूँ। और इसमें एस पी एफ एट भी होता है, जो हमने रिच क्रीम आपके साथ शेयर किया है, उसमें सबसे बचाव भी ज़रूरी है इस समय, तो इसलिए इसमें एट एस पी एफ भी दिया हुआ है, जो कि आपके धूप से काफ़ी ज़्यादा Skin को बचाव करेगा और पॉल्यूशन से तो बचाएगा ही। अब बताती हूँ मैं इसके यूज़ के बारे में। भाई ये दोनों कंबाइन करके आपको यूज़ करना है। जो मैंने आपको पहले फेस वॉश जो रिच जो क्रीमी फेस वॉश मैंने आपको साथ शेयर किया इंस्टा नरिश हर्बल रेंज का जो है ये, और ये जो क्रीम मैंने आपके साथ शेयर किया रिच क्रीम जो इंस्टा नरिश एटीट्यूड का है हर्बल रेंज का, तो ये दोनों एक साथ ही आपको यूज़ करना है, कभी भी अलग अलग आप इसको यूज़ नहीं करेंगे। दो टाइम यूज़ कीजिए, बहुत ही बढ़िया रिजल्ट आएगा। सुबह में जब भी आप नहा धोकर के फ्रेश हो जाते हो, देन फेस वॉश का थोड़ा सा एक टिप ही लेना है, पहला चेहरा भिगा लेना है और जो इसको चार टिप आप अपने चेहरे पर बांट लीजिए, हल्के हाथों से मसाज कीजिए, क्रीमी जैसा टेक्सचर आपको फील होगा। और उसके बाद मसाज करते हुए हल्का हल्का सूख जाएगा। जब सूख जाएगा तो उसके बाद आप साफ पानी से इसको धो लीजिए। धोने के बाद हल्के हाथों से, तौलिए से हल्के हाथों से थपथपा करके पोंछ दीजिए। उसके बाद आती है रिच क्रीम की बारी। अगर फेस वॉश के बाद क्रीम का यूज़ करना है, सेम वही प्रोसेस है, क्रीम को भी उंगली पर निकालना है बहुत ही कम क्वांटिटी में, और उसके बाद चार टिप Skin में लेकर अपवर्ड की तरह मसाज करेंगे तो देखिएगा आप बिल्कुल भी वो ऑब्जर्व हो जाता है वो Skin में, और एक एक बहुत ही बढ़िया से एक नमी दे वो दिया हुआ एक आपको Skin सा फील होगा, बिल्कुल भी प्लम्पी टाइप का और बिल्कुल भी स्मूथ टेक्सचर वाला आपको Skin फील होगा। और वे फ्रेग्रेंस तो इसकी बहुत ही मस्त है, मुझे तो ये प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा लगता है। अगर देखा जाए तो इस प्रोडक्ट का एक्सपीरियंस मैंने काफ़ी लोगों के साथ शेयर किया है और जिनको भी ये प्रोडक्ट मैंने दिया है जो Dry Skin वाले हैं और अभी Winter में बहुत लोगों की Skin ड्राई हो जाती है, तो वहाँ से एक्सपीरियंस जो है बहुत ही अच्छा निकल करके आया है। और सही में अगर आपके साथ भी इस तरह की दिक्कतें हैं कि Winter में बहुत ही ज़्यादा आपकी Skin ड्राई हो जाती है और आप कुछ अच्छा सर्च कर रहे हो, तो ये प्रोडक्ट सही में आपके लिए बेहतर है। ये दोनों बिल्कुल भी इसी तरह से यूज़ करना, जैसे दिन में उसी तरह सेम रात में। इसमें एस पी एफ एट भी है, यानी आप इसका जब भी यूज़ करें धूप में जाने से पंद्रह से बीस मिनट पहले ही यूज़ करेंगे इसका, इस तरह से नहीं जाएंगे। और रात में तो ऐसे कोई इशू नहीं है, रात में आप बिल्कुल भी आराम से इसको सोने से पहले यूज़ कर सकते हैं। दो टाइम अगर आप यूज़ करेंगे आप खुद फील करेंगे कि Winter में आपकी Skin जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो गई है। तो आराम से आप इसको यूज़ कर सकते हैं। और हर्बल का ब्लेंड है, जैसा मैंने बताया किन किन इंग्रेडिएंट्स से मिल करके बना है, तो ज़रूर इस Winter में इस प्रोडक्ट को यूज़ कीजिए। अब तो ये हो गई प्रोडक्ट की बारी, अब करना क्या है, कुछ भी नहीं। अगर फर्स्ट टाइम आप मुझे अपने यूट्यूब चैनल पर देख रहे हो जो कि है Grow With Geeta, तो ज़रूर इसको सब्सक्राइब कीजिए और दबा करके शेयर कीजिए इस वीडियो को, क्योंकि भाई Winter है, लोगों की बहुत दिक्कत है, शादी का सीज़न है, हर कोई चाहता है कि मेरी Skin अच्छी हो। केवल एक दिन के लिए Skin को अच्छा नहीं करना है, हमेशा के लिए Skin को अच्छा करने का सोचिए। और इस तरह के औसम प्रोडक्ट भाई हमेशा के लिए अगर आप Skin को अच्छा करना चाहते हो तो ज़रूर इस तरह के अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स को यूज़ कीजिए और इसके बेनिफिट को लीजिए। और करना क्या है, कुछ भी नहीं भाई, दबा करके शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। So keep watching and thank you.